या देवी सर्वभूतेशु दुर्गारू पेण संस्तिता नमस्तस्याई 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 नमो नम भक्त जनों आपको पावन नवरात्रों की हारदिक बढ़ाई भक्तों पावन नवरात्री में मा के पावन नौ रूपों की विशेश पूजा आरादना करने से भक्तों को मा दुर्गा के विशेश के बाप्राप्त होती है तो आज से लेकर अगले हर नवरात्र में मैं आपको उस दिन पूजे जाने वाले मा दुर्गा के स्वरूपों की पावन कथाएं संगीत मैरूप में सुनाता जाऊंगा जिससे मुझे परमविश्वा से कि मेरे साथ साथ आप सबको भी मा दुर्गा की अति विशेश क्रिपा प्राफ्त होगी तो आएए आज सुनते हैं मा के प्रथम स्वरूप मैया शैल पुत्री की गाथा बोलिये शैल पुत्री मैया की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शैल पुत्री मात की प्रथम रूप दुर गाने धारा वक्तों की सुकदात की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शैल पुत्री मात की प्रथम रूप दुर गाने धारा वक्तों की सुकदात की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं भक्त जनों नवदुर्गा पूजन में मा का पहला स्वरूप आता है मैया शैल पुत्री का जैसा की नाम से ही वर्नित है मा शैल अर्थात हिमाले राज की पुत्री है मा का पावन स्वरूप अत्यंत नैना भिराम है भक्तों मा अपने एक हात में त्रिशूल और दूजे हात में कमल पुष्प धारन करती है और व्रशब अर्थात बैल पर सवारी करती है नवरात में प्रथम दिन पूरे विधी विधान से मा शैल पुत्री का पूजन भजन और कीर्तन करने से भक्तों को मा शैल पुत्री की असीन क्रिपाएं प्राप्त होती हैं तो एक बार फिर बोलिए बोलिए शैल पुत्री मैया की परवत राज हिमाले के घर मा दुरगा ने जनम लिया भक्त जनों ने इस स्वारूप को शैल पुत्री का नाम दिया एक हाथ तिर शूल बिराजे तुझे कमल को धारा है शैल पुत्री मैया जीने तो कारा ये संसारा है वेद पुराणों ने भी मैया हाँ वेद पुराणों ने भी मैया वस तेरी ही बात की प्रथम रूप दुर गाने धारा भगतों की सुखदात की आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं शेल पुत्री मात की प्रथम रूप दुर गाने धारा भगतों की सुखदात की अरे आओ तुम्हें मैं कथा सुनाओं भक्त जनों मा शैल पुत्री से जुड़ी वेद पुराणों में वर्णित एक और प्राचीन और अत्यंत मार्मिक कता है पूर्व जनों में मा शैल पुत्री ही मा सती थी सती मैया दक्ष प्रजापती की कन्या थी जिन्होंने अपने पिता के घंगोर विरोध के पश्चाद भी भगवान शिव से विवाह किया इस अपमान के प्रतिशोध हे तू दक्ष प्रजापती ने एक यग्य का आयुजन किया भग्तू जिसमें संसार के समस्त देवी देवताओं को बुलाया गया परन्तु भगवान शिव और मा सती को नहीं बुलाया गया इस बात से पूरी तरह आहत हो मा सती यग्य में जाने को उद्यत होती हैं भगवान शिव समझाते हैं परन्तु मा नहीं मानती आगे क्या होता है आईए सुनते हैं नहीं बुलावा आया यग्य का सतीक मन में पीडा की फिर भी यग्य में जाऊंगी मैं उनके मन में लगन लगी शिव जी ने समझाया फिर भी मैया एक न मानी थी पिता यग्य में जाऊंगी मैं यही मन में खानी थी शिव की एक नहीं मानी मा ओ शिव की एक नहीं मानी मा बस चलने की बात की प्रत्म रूप दुरगाने धारा भगतों की सुकदात की भगतों की सुकदात की आओ तुम्हें मैं कता सुनाओं शेल पुत्री मात की रखम रूप दुर गाने भारा भगतों की सुकदात की भगतों की सुकदात की आओ तुम्हें मैं कता सुनाओं मा सती शिवजी के समझाने के पश्चाद भी नहीं मानी भक्तों और अपने पिता दक्ष के यग्में बिना बुलाए जा पहुंची देखा स्रिष्टी के समस्त देवी देवता वहाँ पर उपस्ती थे उनसे जब द्रिष्टी मिलाई तो देखा उनकी द्रिष्टी में एक उपहास सा है रोते रोते अपने पिता से अपने पती शिवगो निमंत्रन ना देने का कारण पूछा तो दक्ष प्रजा पती ने शिवजी के विशे में ऐसे ऐसे दुरवचन कहे के मा सती उनको सुनना सकी भक्तों समस्त देवी देवताओं की और देखा तो वो भी शीज जुकाए बैठे थी बस बहुत हुआ इस अपमान को ना सहने के कारण मा ने क्या निर्णे लिया आएए ध्यान पूर्वक सुनिये भक्तों शिव जी के अपमान को मैया एक पल को भी से न सकी हवन कुण्ड के पास में आई मन में निर्णे लेने लगी ओम नमह शिवाय मंत्र को मैया कैसे डूब गई हवन कुण्ड की अगनी प्रचंड में देवी माता तोद गई भसनु हो गई अगनी कुण्ड में मा भसनु हो गई अगनी कुण्ड में अपनी काया राक की प्रथम रूप दुर का ने धारा भगतों की सुखदात की भगतों की सुकदात की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शेल पुत्री मात की रखम रूप दुर गाने धारा भगतों की सुकदात की भगतों की सुकदात की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं इससे पहले कोई कुछ समझ पाता, मा अगनी कुंड में कूद गई भक्तों, सभा में हाहाकार मच गया, मा का शरीर पूरी तरह अगनी को समर्पित हो कर जल गया भोले शंकर के शिश्यों ने जब उन्हें ये बात बताई तो उन्होंने अपनी जटा से वीर भद्र और महाकाली को उपजाया और उन्हें आदेश दिया कि जाओ प्रजापती दक्ष के यग्य को पून तह विद्वन्स कर दो दोनोंने आज्या का पालन किया यग्य विद्वन्स कर दिया शिवजी ने भी प्रबल क्रोध में त्रिशूल मार कर दक्ष प्रजापती का शीश काट दिया और मास्सती के जले शरीर को कांधे पर उठाकर क्रिलोकी में विचरन करने लगे शिवजी को जब ग्यात हुआ कि जल गई माहा माया है अपनी जटा से शिवजंकर ने वीरभद्र उपजाया है वीरभद्र ने प्रजापती के यग्य का विद्वन्स किया शिवजंकर ने मार त्रशूल से दक्ष के सिर को काट दिया चरनों में गिरिदक्ष की पतनी और दया की बात की कथम रूप दुर गाने धारा भगतों की सुखदात की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं शेल पुत्री मात की प्रथम रूप दुर गाने धारा भगतों की सुखदात की आओ तुम्हे मैं कथा सुनाओं श्रिस्टी का कारज भूल धोले शंकर मा सती के शव पर विलाब करते रहते भकतों तब श्री हरी विश्णू ने सुदर्शन चक्रमार मा के जले हुए शरीर के टुकडे टुकडे कर दिये जो भूमी पर अलग-अलग जगे बावन सानों पर गिरे और गिरते ही वहां बावन मा के शक्ती पीट बन गए यही मा सती अगले जन्मे शैल पुत्री अरथात मा पारवती के नाम से प्रसिद्ध हुई और इस जन्मे भी उन्होंने भोले नात के घंगोर तपस्या कर उन्हें पती के रूप में प्राप्त किया तो भकतों ये थी मा शैल पुत्री की पावन कथा सती किशब के टुकडे गिर कर जहाँ जहाँ भूमी पे पड़े बाबन शक्ती पीठ वहाँ पे मैया के तो बन गए अगले जनम में मा सती ही शैल पूत्री बन आई है शिब शंकर को बर पाया है चंदन तिलक लगाई है पूर्ण हुई है गाथा भक्तों पूर्ण हुई है गाथा भक्तों शिब गौरा के साथ की प्रत्म रूप दुर गाने धारा भक्तों की सुखदात की आओ तुम्हे मैं गथा सुनाओ शैल पुत्री मात की प्रथम रूप जुर गाने धारा ख़तों की सुखदात की पर आओ तुम्हें मैं कता सुनाओं